Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे और अच्छी तरीके से पढ़ाई कर रहे होंगे। कंटिन्यूअसली uh, हमारे टीचर्स भी आप लोग के लिए वीडियोस बना रहे हैं, जैसे कि आप जानते हो कि इलेवंथ स्टैंडर्ड का फिजिक्स संजीव सर लेते हैं तो वो बहुत अच्छी तरीके से फिजिक्स का चल रहा है। मैथ्स uh, का भी बहुत अच्छे तरीके से दोनों पार्ट का चल रहा है। Chemistry uh, में खुद स्टार्ट कर चुका हूं दोस्तों और बहुत बेहतरीन तरीके से चल रहा है, ठीक है। और बचा बायोलॉजी, बायोलॉजी के भी तीन चैप्टर हो चुके हैं, मैं खुद पढ़ाता हूँ। चौथा चैप्टर जो है एनिमल वाला वो भी बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाएगा। तो बस आप लोग सपोर्ट बनाए रखना। और लास्ट लास्ट में दोस्तों, मतलब अभी जो फेज चल रहा है ना, इसमें हम लोग बहुत ज़्यादा बेहतरीन तरीके से वीडियो डालेंगे और आने वाले समय में एक एक दिन में दो दो वीडियोस भी आएंगे, ठीक है ना। सेम स्टैंडर्ड के दो दो तीन तीन वीडियोस आएंगे ताकि आप लोग का सिलेबस और ज़्यादा फास्ट चले और वक्त के पहले आप लोग का सिलेबस कंप्लीट हो जाए। क्योंकि आपको लास्ट लास्ट में ना जो आपका आ, मार्च के आसपास एग्जाम होता है ना फाइनल वाला, तो उसके पहले ही हम लोग का पूरा सिलेबस कंप्लीट होकर आपको लाइव रिवीजन हम दे सके, ठीक है ना। आपको याद है ना पिछले साल हमने स्टार्ट किया था S C R series, L M R series, ये सब रिवीजन सीरीज जो है ना आपके लिए भी लाया जाएगा, बहुत मजेदार होगा, बहुत बेहतरीन तरीके से आएगा, ठीक है। और एक चीज, जैसा कि मैंने आपसे पिछले वीडियो में भी डिमांड किया था, आज भी अगेन डिमांड कर रहा हूं, ठीक है, कि आप लोग को अगर इलेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए जो फाइनल एग्जाम होता है उसके लिए स्ट्रैटेजी वीडियो अगर चाहिए तो मुझे जरूर से इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताना, मैं आप लोग के लिए एक बेहतरीन डिटेल स्ट्रैटेजी वीडियो बना दूंगा, ठीक है। चलो फिर आज के लिए ये वीडियो की शुरुआत करते हैं। साथ ही में Instagram पे मुझे फॉलो कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दिया है, हमारी एक फैमिली वहां पे भी है, जरूर से जुड़ जाओ यार, हमारी जेआर फैमिली Instagram की फैमिली से भी जुड़ जाओ, अच्छा लगेगा, काफी अच्छा बातें कर सकते हो, मेंशन कर सकते हो, ठीक है। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। देखो आज हमारा ये जो चैप्टर, चैप्टर नंबर 14, जो some basic principles of organic chemistry की इसकी शुरुआत की थी, बेहतरीन बेसिक इंट्रोडक्शन दिया था हमने पिछले लेक्चर में कि क्या होता है Organic Chemistry, ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या होता है, कौन कौन सी चीजें होती है उसके अंदर, हर एक चीज हमने डिटेल में बात करी थी। लेकिन आज हमारा दूसरा लेक्चर है, लेक्चर नंबर 2, इसमें भी बहुत सारी चीजें हम लोग बात करने वाले हैं, बहुत मजेदार हो रहा है। और आज पूरा ऑर्गेनिक कंपाउंड का जो क्लासिफिकेशन है उसकी हम लोग देखेंगे। देखो सबसे पहले हम लोग बात करें, हमने पिछले लेक्चर में ये Organic Chemistry क्या होता है ये सभी देख लिया था, कंडेंस फॉर्मूला हमने डिस्कस कर लिया था, फिर हमने जो बॉन्ड फॉर्मूला था, जिगजैग फॉर्मूला था, ये भी हमने डिस्कस कर लिया था। इसके बाद अगर मैं बात करूं यहां पे हम लोग को आज पढ़ना है वो है क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड। ये जो क्लासिफिकेशन है ना, इसकी हम लोग शुरुआत करेंगे। अब देखो बेसिक तौर पे क्या होता है, आज हमारा वैसे तो लेक्चर नंबर 2 है लेकिन इसको बाजू में करते हैं। देखो ये जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है जनरली दो टाइप में क्लासिफाई क्लासिफाई होते हैं, क्लासिफिकेशन इसका दो हिस्सों में होता है। कैसे दो हिस्सों में होता है इसको थोड़ा सा हम लोग डिटेल में अच्छी तरीके से देखने की कोशिश करते हैं। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं, एक होता है उसका कार्बन स्केलेटन। कार्बन स्केलेटन मतलब कि जो एक लीनियर पैटर्न में क्लासिफाई हो रहा है, सिर्फ कार्बन के स्केलेटन मतलब कार्बन कार्बन बॉन्डिंग के हिसाब से अगर वो क्लासिफाई हो रहा है तो उसको हम लोग बोलेंगे carbon skeleton category of the classification of organic compound, ठीक है। लेकिन अगर वो ऑर्गेनिक कंपाउंड फंक्शनल ग्रुप के कैटेगरी से क्लासिफाई हो रहा है, जैसे कि आपने टेंथ स्टैंडर्ड में कार्बन कंपाउंड चैप्टर नंबर 9 था I guess, वो चैप्टर आपने पढ़ा होगा और उस चैप्टर में हमने आपको पढ़ाया था, मैं खुद आपको साइंस पढ़ाता था, अगर आप टेंथ में हमसे पढ़े होंगे, मुझसे पढ़े होंगे आप, तो आपको पता होगा कि कार्बन कंपाउंड मैंने पढ़ाया था, उसमें एक फंक्शनल ग्रुप कैटेगरी था, अल्कोहल का ग्रुप OH, फंक्शनल ग्रुप, अल्डिहाइड का ग्रुप, कीटोन का ग्रुप, कार्बोक्सिलिक एसिड का ग्रुप, ठीक है ना, ये सब हमने पढ़ा था, ठीक है ना। फिर होता है आपका फिनॉल्स होते हैं, ऐसे कई सारे और चीजें होती हैं, ठीक है, ईस्टर्स होता है, ईथर्स होता है, अमाइंस होते हैं, ये सभी चीज फंक्शनल ग्रुप होता है, नॉट फिनॉल, फिनॉल उसमें से निकाल देना, फिनॉल नहीं है। आ, तो ये सभी चीज फंक्शनल ग्रुप होते हैं। तो फंक्शनल ग्रुप के आधार पे अगर ऑर्गेनिक कंपाउंड का क्लासिफिकेशन होता है तो उसको भी कंसीडर किया जाएगा। तो आज हम लोग शुरुआत करेंगे और आज हम लोग बात करेंगे बेसिक पहला वाला जो कि है कार्बन स्केलेटन। तो कार्बन स्केलेटन के हेल्प से क्या-क्या क्लासिफिकेशन होता है ये हम लोग ज्यादा डिटेल में देखेंगे, लेकिन वो डिटेल में देखने के लिए सबसे पहले आपको ये चार्ट को समझना पड़ेगा। ये चार्ट किस बारे में, आप देखो सबसे पहले ऑर्गेनिक कंपाउंड की अगर मैं बात करूं, ठीक है, ऑर्गेनिक कंपाउंड की अगर मैं बात करूं, यहां पे आप देखोगे तो ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जो है वो हिस्सा ऑर्गेनिक कंपाउंड का दो हिस्सों में डिवाइड हो रहा है। कैसे, ये किसके बेस है, according to the carbon skeleton, according to the carbon skeleton ये डिवाइड हो रहा है। अब कार्बन स्केलेटन के हिसाब से ऑर्गेनिक कंपाउंड दो हिस्सों में डिवाइड हो रहा है। एक है दोस्तों असाइक्लिक, या फिर इसको बोलेंगे एलिफेटिक, या फिर इसको बोलेंगे ओपन चेन ऑर्गेनिक कंपाउंड। क्या बोलेंगे दोस्तों, या तो वो है असाइक्लिक, ठीक है, क्या है दोस्तों, असाइक्लिक है, या तो उसको हम लोग बोलेंगे एलिफेटिक, ठीक है, या तो उसको मैं बोलूंगा ओपन चेन। क्यों है ये एलिफेटिक, क्यों इसका नाम असाइक्लिक है, क्यों इसको ओपन चेन ऑर्गेनिक कंपाउंड बोलते हैं, जब इसको हम लोग नेक्स्ट स्लाइड पे जाएंगे तो आपको मैं बताऊंगा डिटेल में, लेकिन पहले इसका क्लासिफिकेशन को समझ लो, क्योंकि आपके दिमाग में अगर क्लासिफिकेशन समझ में आ गया ना तो उसके अंदर का जो एक्सप्लेनेशन है कि ये एक्चुअल में क्या होता है, असाइक्लिक कंपाउंड या फिर ओपन चेन कंपाउंड या फिर क्लोज चेन कंपाउंड, ये सब चीज हम आपको बता रहे हैं इसी वीडियो के अंदर। लेकिन आपको थोड़ा सा पहले पेशेंस बना के चलना पड़ेगा, क्योंकि आपको ये चीज याद करना पड़ेगा, क्योंकि आपके दिमाग में अगर ये फिट हो गया, एक फ्रेम है ना, ये फ्लो चार्ट है, तो ये फ्लो चार्ट आपके दिमाग में फिट हो गया तो आपको क्लियर हो जाएगा कि इसके बाद ये आता है, इसके बाद ये आता है और इसमें ऐसा टाइप का होते हैं। तो देखो, तो जैसे मैंने बोला ऑर्गेनिक कंपाउंड दो हिस्सों में डिवाइड होता है। ये दो हिस्सों में कैसा डिवाइड हो रहा है, एक हो रहा है आपका ओपन चेन में और दूसरा हो रहा है क्लोज चेन में। ओपन चेन को क्या बोलते हैं, असाइक्लिक भी बोलते हैं या फिर अलिफेटिक भी बोलते हैं, और क्लोज चेन को क्या बोलते हैं, साइक्लिक बोलते हैं। याद रहेगा ये चीज। ऑर्गेनिक कंपाउंड दो हिस्सों में, ओपन में, क्लोज में। ओपन को ही एलिफेटिक या फिर असाइक्लिक बोलते हैं, क्लोज को बोलते हैं साइक्लिक। समझ में आ गया। उसके बाद आप देखोगे कि ये जो क्लोज चेन है या फिर जिसको साइक्लिक बोलते हैं, ये भी दो हिस्सों में क्या हो रहा है, डिवाइड हो रहा है। कौन से दो हिस्सों में, एक है आपका होमोसाइक्लिक जिसको कार्बोक्सिलिक भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं, कार्बोसाइक्लिक भी बोलते हैं, या फिर होमोफिलिक नाम है इसका। क्या है ये, होमोफिलिक, दिख रहा है आपको, होमोफिलिक हो गया, या फिर इसको हम लोग बोलेंगे कार्बोक्सिलिक, ठीक है, कार्बोसाइक्लिक, माफ करना, कार्बोसाइक्लिक, क्या बोलेंगे, होमोफिलिक या फिर कार्बोसाइक्लिक। दिख रहा है आपको, ठीक है, यहां पे मैं इसको मिटाता हूं, दिख रहा है ना, थोड़ा वर्डिंग्स आपको अगर आपको क्लियर नहीं दिख रहे थे इसके लिए मैं वहां पे ओवरराइट कर रहा था। ये हो गया होमोसाइक्लिक, ये कार्बोसाइक्लिक।
फिर यही साइक्लिक यानी क्लोज चेन दूसरे हिस्सों में डिवाइड हो रहा है जिसको हम लोग बोलते हैं हेटेरोसाइक्लिक। समझ में आ गया? तो क्या समझा हमने कि टोटल जो ऑर्गेनिक कंपाउंड था वो दो हिस्सों में था, ओपन में और क्लोज में। ओपन को बोलते हैं असाइक्लिक, एलिफेटिक या फिर ओपन, और दूसरा था क्लोज वाला जिसको साइक्लिक भी बोलते हैं। फिर यही क्लोज दो हिस्सों में अगेन डिवाइड हो रहा है, एक है आपका होमोसाइक्लिक जिसको कार्बोक्साइक्लिक भी बोलते हैं और दूसरा है हेटेरोसाइक्लिक। अब ये जो होमोसाइक्लिक है ये फिर से दो हिस्सों में डिवाइड हो रहा है, एक है आपका एलिसाइक्लिक, दूसरा है एरोमेटिक। एक है आपका एलिसाइक्लिक, दूसरा है आपका एरोमेटिक। समझ में आ रहा है? और ये जो एरोमेटिक है फिर से दो हिस्सों में डिवाइड हो रहा है, एक है आपका बेंजीनॉइड एरोमेटिक, ठीक है, बेंजीनॉइड एरोमेटिक, और दूसरा है नॉन बेंजीनॉइड एरोमेटिक। और वही अगर हेटेरोसाइक्लिक की बात करें तो हेटेरोसाइक्लिक भी फिर से दो हिस्सों में डिवाइड हो रहा है, और ये हेटेरोसाइक्लिक है हेटेरोसाइक्लिक एरोमेटिक, ये है हेटेरोसाइक्लिक नॉन एरोमेटिक। खत्म कहानी। तो ये कितना इजी है, क्वेश्चन आता है write down the classification of organic compound, तो you have to write this chart. अगर आप ये चार्ट लिख रहे हो या फिर आप इसको डाउन डाउन कैटेगरी में, मतलब एक के नीचे एक वाले क्लासिफिकेशन लिखोगे तो भी चल जाएगा, कोई परेशानी नहीं होगी। लेकिन इस प्रकार लिखोगे तो ज्यादा बेटर होता है। तो ये अच्छा सा याद रखने के लिए भी इजी होता है, क्योंकि फ्लो चार्ट हमेशा ना याद रखने में आसान होता है। तो ये फ्लो चार्ट के तौर पर भी आप याद रख सकते हो, और दूसरा आप इसको बाकी कैटेगरी में भी याद रख सकते हो। अब देखो इसी को हम लोग इलाबोरेट करेंगे। जैसे मैंने बोला कि ये जो क्लासिफिकेशन है ऑर्गेनिक कंपाउंड का, सबसे पहले ऑर्गेनिक कंपाउंड किस में क्लासीफाई हो रहा है, एक होता है असाइक्लिक जिसको ओपन बोलते हैं, दूसरा है साइक्लिक। तो चलो शुरुआत करेंगे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे असाइक्लिक जिसको हम लोग ओपन चेन कंपाउंड भी बोलते हैं। पहला क्लासिफिकेशन ओपन चेन कंपाउंड। तो ये क्या है, जैसे मैंने बोला कि ओपन चेन कंपाउंड को ही असाइक्लिक कंपाउंड बोलते हैं, और यही असाइक्लिक को हम लोग क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको एक और नाम से जाना चाहता है जिसको हम लोग बोलते हैं एलिफेटिक कंपाउंड। तो याद रहेगा ओपन चेन कंपाउंड जिसको असाइक्लिक कंपाउंड भी बोलते हैं, जिसको हम लोग एलिफेटिक कंपाउंड्स भी बोला जाता है। अब ये जो एलिफेटिक कंपाउंड्स होते हैं ना, they are having the chains of carbon atom. बहुत सारे कार्बन एटम के इसके अंदर चेन हो सकते हैं, जैसे इस प्रकार के कार्बन एटम हो सकते हैं। लेकिन ये जो चेन होते हैं ना, ये स्ट्रेट भी हो सकते हैं। ये जो चेन है कार्बन कार्बन की, बहुत सारे कार्बन जब बॉन्ड बना रहे हैं तो ये कार्बन कार्बन के स्ट्रेट चेन्स भी हो सकते हैं, या फिर ये हो सकते हैं ब्रांच चेन, ब्रांच भी हो सकते हैं। अब वो क्या होता है, स्ट्रेट कैसा होगा, ब्रांचेस कैसे निकलेंगे, ये सभी चीज हम लोग एग्जांपल से समझते हैं। जैसे कि एक एग्जांपल है प्रोपेन। अब प्रोपेन का स्ट्रक्चर आप जानते हो क्या होता है दोस्तों, C H three C H two C H three, this is the propane. तो ये क्या आप देखोगे, यहां पे एक डैश, यहां पे एक डैश, तो ये एक्चुअल में क्या कहलाएगा, ये एक स्ट्रेट ब्रांच कहलाएगा। इसमें ब्रांचेस नहीं हो रही, ये स्ट्रेट है। तो ये क्या है, ये भी एक असाइक्लिक ओपन चेन या फिर एलिफेटिक कार्बन कंपाउंड है या फिर ऑर्गेनिक कंपाउंड है, इसको बोलूंगा मैं। ऑर्गेनिक कंपाउंड का जो ये हम लोग का क्लासिफिकेशन चल रहा है, ये ओपन चेन ही है ना, ओपन चेन है, चेन ओपन है, असाइक्लिक भी बोल सकते हैं, साइकिल नहीं बन रहा इसका, असाइक्लिक भी बोल सकते हैं या फिर इसको एलिफेटिक भी बोल सकता हूं। तो इसका नाम क्या है, प्रोपेन। वैसे दूसरा जो एग्जांपल है यहाँ पे आप देखो, एन प्रोपाइल अल्कोहल। ये क्या है, N propyl alcohol. N propyl alcohol मतलब सबसे पहले प्रोपाइल अल्कोहल क्या होता है, C H three C H two और वापस से सी एच टू, तो ये हो गया प्रोपेन। प्रोपेन में से एक कम किया, सी एच थ्री आना चाहिए था, सी एच टू लिखा, तो ये हो गया प्रोपाइल, और इसके आगे मैंने अल्कोहल का फंक्शनल ग्रुप लगा दिया ओ एच का, तो ये बन गया आपका एन प्रोपाइल अल्कोहल। और इसको एन प्रोपाइल क्यों बोलते हैं, क्योंकि एक स्ट्रेट चेन में है, ठीक है, स्ट्रेट चेन में है, एन प्रोपाइल अल्कोहल हो गया ये। इसको हम लोग क्या बोलेंगे, N propyl alcohol, N propyl alcohol. वैसे एक आइसोब्यूटेन का स्ट्रक्चर अगर मैं ड्रॉ करूं, ब्यूटेन मतलब चार कार्बन होना चाहिए, तो ये कार्बन, ये कार्बन, ये कार्बन, ठीक है, लेकिन आइसो है तो आइसो हमेशा क्या आता है, नीचे की तरफ आता है, तो ये कार्बन नीचे आ गया। अब इसको बैलेंस करो तो ये हो जाएगा सी एच थ्री, ठीक है, ये हो जाएगा सी एच थ्री, ये हो जाएगा अगेन सी एच थ्री, ठीक है, और ये हो जाएगा अगेन सी एच थ्री, ठीक है। तो ये क्या हो गया सी एच थ्री, यहां पे एक बॉन्ड ये हो गया, तो यहां पे हम लोग को करने की जरूरत नहीं है, तो आइसोब्यूटेन बन गया सी एच थ्री सी, ठीक है, बन गया सी एच, बराबर ना, यहाँ पे C H, C H three, correct है, यहां पे आएगा सी एच, बराबर है, अब बराबर हुआ, हाँ, इसको हम लोग बोलेंगे isobutane, C H three C H C H three, इसको हम लोग क्या बोलेंगे दोस्तों, आइसोब्यूटेन बोलेंगे, करेक्ट है, समझ में आ गया। तो इस प्रकार के जो स्ट्रक्चर्स होते हैं इसको हम लोग बोलते हैं असाइक्लिक या फिर ओपन चेन जिसको हम लोग बोलते हैं, या फिर मैं एलिफेटिक बोल सकता हूं। तो एग्जांपल्स आपको याद रखना है, उसके स्ट्रक्चर्स भी याद रख लें, प्रोपेन याद रख लो, एन प्रोपाइल अल्कोहल याद रख लो, या फिर आइसोब्यूटेन याद रख लो। These are the structures जो आप लोग को याद रखने हैं। और एग्जाम में अगर पूछता है explain, explain the open chain, अलग से भी पूछा जा सकता है, क्योंकि देखो क्लासिफिकेशन तो पूछेगा ही पूछेगा आपको एग्जाम में, लेकिन हो सकता है क्लासिफिकेशन ना पूछ के आपको पूछ दे कि explain the open chain carbon compound या फिर ओपन चेन ऑर्गेनिक कंपाउंड, तो आपको ये लिखना पड़ेगा। समझ में आ रहा है, क्लियर है, समझ में आ गया। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे। तो ये साइक्लिक, ओपन चेन या फिर एलिफेटिक समझ में आ गया। अब दूसरा कौन सा था हमारा, साइक्लिक कंपाउंड। दूसरा क्या था, साइक्लिक कंपाउंड। कैसे दूसरा था साइक्लिक कंपाउंड, देखो यहाँ पे जैसे मैंने बोला कि इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ये पढ़ा ना अभी अभी हमने, ये पढ़ा हमने एलिसाइक्लिक, सॉरी ये था हमारा, ठीक है ना, असाइक्लिक या फिर एलिफेटिक या फिर ओपन चेन, ये हमने पढ़ा अभी अभी, ये हमने पढ़ा। लेकिन जो दूसरा वाला था, दूसरा उसका क्या है, क्लोज चेन वाला। तो क्लोज चेन वाले का नाम क्या है, साइक्लिक। तो हम लोग पढ़ेंगे अभी साइक्लिक कंपाउंड। हम लोग क्या पढ़ेंगे, साइक्लिक कंपाउंड। तो जैसे मैंने बोला कि cyclic compound is nothing but what, that is nothing but also called as a close chain carbon compound या फिर close chain organic compound, you can say that, ठीक है। तो ये क्या है, क्लोज चेन ऑर्गेनिक कंपाउंड है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्लियर है? ये क्या हो रहा है हमारा close chain carbonic compound, carbon compound या फिर ऑर्गेनिक कंपाउंड बन रहा है। अब इसमें क्या होता है कि साइक्लिक कंपाउंड इसका नाम क्यों है, क्योंकि इसका जो स्ट्रक्चर होता है ना, ये एक साइक्लिक पैटर्न में बनता है। इसका जो स्ट्रक्चर होता है ये एक साइक्लिक पैटर्न में बनता है, मतलब एक रिंग जैसा स्ट्रक्चर बनता है। कैसे, molecules are form by joining the atoms to form ring. ये देखो, इट फॉर्म्स अ रिंग। ये क्या बनता है, एक रिंग जैसा स्ट्रक्चर होता है। आपने रिंग देखा होगा, इस प्रकार का रिंग होता है, लेकिन ऐसा गोल तो नहीं बनेगा, लेकिन इस प्रकार का कुछ स्ट्रक्चर जो है वो ऐसा बनाता है, रिंग जैसा, हेक्सागोन जैसा।
ठीक है, इस प्रकार का स्ट्रक्चर बनता है। तो ये क्या बना रहा है, जैसे मैंने बोला साइक्लिक क्यों बोलते हैं, क्योंकि एक साइकिल बन रहा है, ठीक है। साइक्लिक नाम क्यों है या फिर क्लोज्ड चेन नाम क्यों है, क्योंकि इसका चेन जो है वो क्लोज है। लेकिन इसके पहले जो हमने पढ़ा, आप देखो अगर इसमें जो चेन था ना ये क्लोज नहीं हो रहा है, ये एक दूसरे को जुड़ नहीं रहा है, जहाँ से शुरुआत हुआ वहाँ से जुड़ नहीं रहा है, तो क्लोज नहीं हो रहा है। लेकिन ये जो था हमारा साइक्लिक वाला ये क्लोज हो रहा है, इसीलिए इसको क्लोज चेन नाम भी दिया हुआ है और साइक्लिक चेन या open chain, sorry cyclic chain organic compound भी इसका नाम दिया हुआ है। तो इसमें क्या होता है कि molecules are join by to form a ring. अब यहाँ पे देखो कि जो कंपाउंड्स होते हैं इसके अंदर जो रिंग बनता है it is only of only carbon atoms जो इसके अंदर प्रेजेंट रहते हैं, और उसको हम लोग क्या बोलते हैं, होमोसाइक्लिक बोलते हैं। क्या बोलते हैं, होमोसाइक्लिक। जैसे कि एग्जांपल में, सॉरी क्लासिफिकेशन में हमने देखा कि ये जो साइक्लिक है ना, साइक्लिक के भी दो टाइप है, एक है होमोसाइक्लिक, दूसरा है हेटेरोसाइक्लिक। तो वही पढ़ रहे हैं हम लोग। देखो जैसे मैंने बोला कि ये जो हमने पढ़ा ये साइक्लिक कंपाउंड पढ़ा, लेकिन साइक्लिक के भी दो टाइप है। जैसे मैंने बोला एक है आपका होमोसाइक्लिक, ये वाला, ये होमोसाइक्लिक है, एंड दूसरा जो है आपका वो है हेटेरोसाइक्लिक, ये वाला। ठीक है, समझ में आ रहा है? दो चीज पढ़ना है हम लोग को। देखो यहाँ पे जैसे हमने बोला कि ये जो साइक्लिक कंपाउंड है ये अगेन दो हिस्सों में डिवाइड हो रहा है, एक है आपका होमोसाइक्लिक, दूसरा है हेटेरोसाइक्लिक। तो इसको समझते हैं कि होमोसाइक्लिक होता क्या है। तो होमोसाइक्लिक क्या बोलता है कि the compounds in which the ring is made of only carbon atom, मतलब ऐसे कंपाउंड जिसमें जो रिंग बन रहा है वो सिर्फ और सिर्फ कार्बन का ही रिंग बन रहा है। जैसे कि ये है, जैसे कि ये है, ये सिर्फ और सिर्फ कार्बन का ही रिंग है, इसमें ना तो हाइड्रोजन होगा ना तो कहीं ऑक्सीजन होगा, कुछ नहीं होगा। तो अगर कोई रिंग बन रहा है, कोई भी एक क्लोज साइकिल बन रहा है कंपाउंड का, उसमें सिर्फ और सिर्फ क्या प्रेजेंट है, कार्बन प्रेजेंट है और कोई भी एटम प्रेजेंट नहीं है, तो उसको मैं बोलूँगा होमोसाइक्लिक या फिर कार्बोसाइक्लिक कंपाउंड, क्योंकि होमोसाइक्लिक को ही कार्बोसाइक्लिक बोलते हैं। हमने क्लासिफिकेशन में देखा था दोस्तों, ये होमोसाइक्लिक को ही कार्बोसाइक्लिक बोलते हैं ना, तो हमने देख लिया यहाँ पे कि होमोसाइक्लिक जिसको क्या बोला जाता है कि अगर सिर्फ और सिर्फ कार्बन एटम प्रेजेंट है तो उसको मैं कार्बोसाइक्लिक कंपाउंड भी बोलूँगा। और एक और चीज है कि कार्बन सबसे ज्यादा एसेंशियल एटम होता है कोई भी ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल के अंदर, क्योंकि अभी हम लोग ने पढ़ लिया है कि ऑर्गेनिक मतलब होता है कार्बन तो होना ही होना है, तो बहुत जरूरी है। या फिर अगर एक या फिर ज्यादा हाइड्रोजन एटम्स भी अगर आ जाते हैं इसके अंदर, तो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स में यह देखा गया है कि सबसे ज्यादा जो एलिमेंट प्रेजेंट होता है वो कार्बन ही होता है, क्योंकि कार्बन के बिना Organic Chemistry है ही नहीं। तो carbon is the compulsory element, carbon तो चाहिए ही चाहिए, लेकिन कार्बन के बाद जो सबसे ज्यादा देखे जाने वाला एलिमेंट आता है वो होता है हाइड्रोजन। कौन सा होता है? हाइड्रोजन होता है, करेक्ट है। एक या फिर एक से ज्यादा हाइड्रोजन उसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं कि all the other atoms that are found in the organic molecules are called as the hetero atoms. क्या कहते हैं उसको? हेटेरो एटम्स, क्योंकि कार्बन कंपाउंड के अंदर कार्बन रहेगा, हाइड्रोजन रहेगा। कार्बन तो मैंडेटरी है Organic Chemistry के अंदर और साथ में हाइड्रोजन भी रह रहा है। लेकिन अगर उसके अलावा कोई और अदर एटम्स है जो कि ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स में पाए जा रहे हैं तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, उसको हम लोग कहेंगे हेटेरो एटम्स। क्या कहेंगे? Hetero atoms. हेटेरो है वो मतलब अलग है, डिफरेंट है। हेटेरो का मतलब क्या होता है? डिफरेंट होना। होमो मतलब सेम, हेटेरो मतलब डिफरेंट। तो डिफरेंट एटम्स मतलब कार्बन और हाइड्रोजन के अलावा कोई भी एलिमेंट्स उसके अंदर अगर प्रेजेंट है तो भैया उसको मैं बोल दूंगा हेटेरो एटम्स है वो, ठीक है। और यही साइक्लिक कंपाउंड के अंदर जिसमें रिंग बन रहा है उसमें अगर एक या फिर एक से ज्यादा हेटेरो एटम आ गए, समझ में आ रहा है, मतलब एक जो आपका रिंग बन रहा है दोस्तों कार्बन कंपाउंड का, उसके अंदर एक या फिर एक से ज्यादा क्या आ गए, हेटेरो एटम्स, मतलब समझ लो ऑक्सीजन आ गया, सल्फर आ गया, ये सब हेटेरो एटम है। तो अगर उसके अंदर एक या फिर एक से ज्यादा आ गया, ठीक है, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको, आ, सल्फर ले लो, कुछ भी आ गया इस प्रकार से, ऐसा कोई स्ट्रक्चर होता नहीं है, लेकिन मैं बता रहा हूं कि अगर समझ लो आ गया तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, जैसे कि ऑक्सीजन आ गया, नाइट्रोजन आ गया, सल्फर आ गया, तो उसको मैं बोलूंगा हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड। क्या कहूंगा? हेटेरोसाइक्लिक। समझ में आया? तो सबसे पहली बात, साइक्लिक कंपाउंड का मतलब क्या था? साइक्लिक कंपाउंड का मतलब था कि सिर्फ और सिर्फ कार्बन एटम का अगर रिंग बन रहा है, क्लोज बन रहा है, तो उसको मैं बोलूंगा साइक्लिक कंपाउंड। लेकिन साइक्लिक कंपाउंड दो टाइप के थे, एक था होमोसाइक्लिक, दूसरा था हेटेरोसाइक्लिक। होमोसाइक्लिक में क्या था कि जो कार्बन एटम रहेंगे ना वो सिर्फ कार्बन, मतलब सिर्फ कार्बन से ही बनेगा, लेकिन जो हेटेरोसाइक्लिक रहेगा उसमें कार्बन और हाइड्रोजन के अलावा नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और सल्फर जैसे एलिमेंट्स भी अगर आ जाएंगे, हेटेरो एटम्स भी आ जाएंगे, तो वो कहलाएगा हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड। क्लियर है? समझ में आ रहा है? देखो इतना बेसिक से बता रहा हूं ना कि अगर ये सब लेक्चर्स अगर आप ध्यान से पढ़ोगे ना तो जेईई एग्जाम क्लियर कर सकते हो, क्योंकि इतना डीप में आपको कोई नहीं पढ़ाएगा, इतना बेहतरीन तरीके से हम पढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। चलो नेक्स्ट पे जाते हैं। अगला है दोस्तों असाइक्लिक कंपाउंड। अब ये असाइक्लिक कहां से आया, देखो वापस से कहां से कहां पे जाएंगे वापस से देखने के लिए, इसके लिए मैंने बोला था आपको चार्ट पूरा याद रखना पड़ेगा। होमोसाइक्लिक, कार्बोसाइक्लिक पढ़ लिया, हेटेरोसाइक्लिक पढ़ लिया। अब जैसे कि हमने होमोसाइक्लिक या फिर कार्बोसाइक्लिक जिसको बोलते हैं वो पढ़ लिया, अब ये भी दो हिस्सों में डिवाइड था, एक है आपका अलिसाइक्लिक, दूसरा है एरोमेटिक। तो इसको अभी हम लोग को पढ़ना है, अलिसाइक्लिक पढ़ेंगे फिर एरोमेटिक पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब पढ़ेंगे सबसे पहले अलिसाइक्लिक। तो अलिसाइक्लिक क्या होता है इसको समझो, अलिसाइक्लिक क्या होता है इसको हम लोग समझते हैं। तो एलिसाइक्लिक कंपाउंड एक ऐसा कंपाउंड है, पहली बात तो ये एक क्या है, ये एक कार्बोसाइक्लिक कंपाउंड है, ठीक है, सबसे पहली बात तो। तो ये जो अलिसाइक्लिक कंपाउंड है, it is having the property similar to the aliphatic compound, क्योंकि ये एलिफेटिक कंपाउंड का ही क्लासिफिकेशन में से आया है। अगर आप देखोगे यहाँ पे हमारा जो चार्ट पैटर्न है, तो ये जो अलिसाइक्लिक जिसको एलिफेटिक भी बोलते हैं, यहीं से वो पास होके जो है वो एक तरीके से आ रहा है। लेकिन ये एलिफेटिक जो ओपन चेन था ये अलग था, ये क्लोज चेन में से क्लासिफाई हुआ और क्लोज चेन में से होमोसाइक्लिक यानी कार्बोसाइक्लिक में से क्लासिफाई होके आ रहा है। तो इसका जो प्रॉपर्टी है, ये जो दिख रहा है आपको अलिसाइक्लिक का, और ये जो असाइक्लिक का जिसको हम लोग एलिफेटिक बोलते हैं, इसका और इसका, ये दोनों के जो प्रॉपर्टीज है वो सेम है। भले ही दोनों अलग-अलग क्लासिफाई होके आ रहे हैं, लेकिन ये दोनों के जो प्रॉपर्टीज रहेंगे वो क्या रहेंगे दोस्तों, सेम रहेंगे।
ध्यान में रहेगा ये सब चीज, क्या रहेंगे, सेम रहेंगे, ठीक है, समझ में आ गया। तो अलिसाइक्लिक कंपाउंड क्या होता है, it is the compound which are having the property similar to the aliphatic compound, ये इतना याद रखना। एग्जांपल्स क्या है, साइक्लोब्यूटेन, ये देखो ये ब्यूटेन है, चार कार्बन होने चाहिए, चार कॉर्नर है, देखो ये हो गया साइक्लोब्यूटेन। ये साइक्लोहेक्सीन, साइक्लोहेक्सेन नहीं है, साइक्लोहेक्सेन ऐसा होता है, दिस इज द साइक्लोहेक्सेन, ठीक है। ये क्या है, साइकिल मतलब रिंग, हेक्सेन क्या होता है, C six H, C six H कितना होता है, सी फोर एच एट नहीं, C four H ten, C five H twelve, C six H fourteen, H fourteen आएगा यहाँ, C six, C N H two N plus two होता है, फॉर्मूला आपको पता है ना अल्केन का, C N H two N plus two, तो डबल मतलब ट्वेल्व प्लस टू फोर्टीन बराबर है, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलेंगे साइक्लोहेक्सेन का जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है, साइक्लोहेक्सेन का जो मॉलिक्यूलर फॉर्मूला है ये ये वाला फॉर्मूला है, ठीक है। उसका स्ट्रक्चर ऐसा होता है, लेकिन हेक्सीन मतलब एक कम कर दो तो बॉन्ड बनाना पड़ेगा, तो आगे आपका बॉन्ड, तो इसको हम लोग बोलेंगे साइक्लोहेक्सीन। ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है इसको साइक्लोहेक्सेन बनेगा। और ये एग्जांपल किसका है, किसका है, असाइक्लिक कंपाउंड का एग्जांपल है, इसको याद रख लेना, ठीक है। प्रैक्टिस कर लोगे अच्छी तरीके से। अब चलते हैं हम लोग असाइक्लिक के बाद दूसरा क्लासीफाई कौन सा था, एरोमेटिक था, तो अब पढ़ेंगे हम लोग एरोमेटिक कंपाउंड। तो एरोमेटिक कंपाउंड क्या होता है, अगर हम इसकी बात करें तो aromatic compounds are the compounds it is having the special stability, मतलब इनके अंदर जो स्टेबिलिटी होती है, जो बॉन्डिंग्स के स्टेबिलिटी होती है और एक एज ए कंपाउंड जो स्टेबिलिटी होती है वो बहुत अच्छा होता है, बहुत स्पेशल स्टेबिलिटी होती है। और अगर ये जो एरोमेटिक कंपाउंड है उसके अंदर अगर बेंजीन रिंग प्रेजेंट है, बेंजीन रिंग आप जानते ही हो, दिस इज द बेंजीन, इसको हम लोग बोलते हैं बेंजीन, ठीक है, इसको हम लोग बेंजीन बोलते हैं। ये जो रिंग है ना इसको हम लोग बोलते हैं बेंजीन, ये इसका स्ट्रक्चर है बेंजीन का, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब ये जो बेंजीन है अगर प्रेजेंट है, ये एरोमेटिक कंपाउंड के अंदर बेंजीन रिंग प्रेजेंट है, तो उस चीज को हम लोग बोलेंगे बेंजीनॉइड एरोमेटिक्स। याद आ रहा है, चार्ट याद आ रहा है? देखो ये होमोसाइक्लिक पढ़ लिया, उसके अंदर अलिसाइक्लिक पढ़ लिया, उसके बाद एरोमेटिक, एरोमेटिक के अंदर भी एक है बेंजीनॉइड, एक है नॉन बेंजीनॉइड, और वही हम लोग अभी पढ़ रहे हैं। देखो ध्यान से, देखो ध्यान से कि अगर ये एरोमेटिक कंपाउंड जो स्पेशल स्टेबिलिटी वाला कंपाउंड है उसके अंदर बेंजीन रिंग प्रेजेंट है तो उसको कहलाएंगे बेंजीनॉइड एरोमेटिक, ठीक है। एग्जांपल उसका है नेफ्थलीन। नेफ्थलीन पता है क्या होता है? वो ऐसे गोली होती है ना व्हाइट कलर की जो टॉयलेट्स में डाला रहता है, आप कभी पब्लिक टॉयलेट जाना उसमें ऐसे गोली होती है व्हाइट कलर की, ऐसी टैबलेट जैसी गोली होती है जिसका स्मेल आता है, ठीक है, वो बोलते हैं नेफ्थलीन। तो उसका स्ट्रक्चर कैसा होता है, this is the structure of naphthalene. ये क्या है, इसके अंदर देखो बेंजीन रिंग है, एक दो, दो बेंजीन रिंग कनेक्टेड है, तो ये स्ट्रक्चर को हम लोग बोलेंगे नेफ्थलीन स्ट्रक्चर, इसको हम लोग बोलेंगे नेफ्थलीन, ठीक है। और ये किसका एग्जांपल है, बेंजीनॉइड एरोमेटिक्स का एग्जांपल है, ठीक है। नेक्स्ट, अगर उस एरोमेटिक कंपाउंड के अंदर बेंजीन रिंग प्रेजेंट नहीं है, not containing, it is not having the benzene ring, तो उसको मैं बोलूंगा नॉन बेंजीनॉइड। समझ में आ रहा है? तो बेंजीन रिंग है तो बेंजीनॉइड, नहीं है तो नॉन बेंजीनॉइड एरोमेटिक। समझ में आ रहा है? इसका एग्जांपल क्या है, फिनॉल। फिनॉल मतलब क्या होता है, बेंजीन रिंग होता है, उसके ऊपर ओएच अल्कोहल ग्रुप अटैच होता है, इसको हम लोग बोलते हैं फिनॉल। करेक्ट है, याद रहेगा दोस्तों। तो ये थे क्लासिफिकेशन हमारे, कहां तक के क्लासिफिकेशन थे दोस्तों, बहुत अच्छी तरीके से हमने देख लिया।
कहां तक के क्लासिफिकेशन देखे हमने, यहां तक के देख लिया, एरोमेटिक का भी देख लिया। अब सिर्फ देखा जाए तो हमने ऑलमोस्ट यहां पे सब चीज जो है ना, heterocyclic, aromatic, heterocyclic, non aromatic, ये सभी चीज ऑलमोस्ट हमने पढ़ लिया है। मतलब हमारा जो क्लासिफिकेशन था कार्बन स्केलेटन वाला, कार्बन के रिलेटेड वाला, ये सभी चीज डिटेल में हमने पढ़ लिया है। अब जो दूसरा कैटेगरी का जो हमारा क्लासिफिकेशन है, जिसको मैं बोलूंगा फंक्शनल ग्रुप वाला जो क्लासिफिकेशन है, इसको हम लोग क्या करेंगे दोस्तों, इसको हम लोग पढ़ेंगे हमारे अगले लेक्चर में, ठीक है। जो क्लासिफिकेशन फंक्शनल ग्रुप के ऊपर बेस हो रहा है ना, इसको हम लोग हमारे नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ेंगे, क्योंकि ये बहुत बड़ा टॉपिक है और बहुत मजेदार टॉपिक है। तो इसी के साथ आज का लेक्चर समाप्त करता हूं। उम्मीद करता हूं कि जो क्लासिफिकेशन था based on the skeletal carbon group, ये हमने पूरा डिटेल में पढ़ लिया है। अब बचा है फंक्शनल ग्रुप का क्लासिफिकेशन, ठीक है, उसको भी डिटेल में पढ़ लेंगे। अगले लेक्चर का इंतजार करना, बहुत बेहतरीन तरीके से पढ़ाऊंगा दोस्तों। बने रहना हमारे साथ, प्यार और सपोर्ट बनाए रखना, ठीक है। चलो आज के लिए इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज कमेंट करना, वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना। आप लाइक नहीं करते हो यार, वीडियो जब लाइक करते हो ना तो हमें लाइक्स देख के ना काफी मोटिवेशन मिलता है, तो प्लीज लाइक करो हमारे वीडियोस को, जितना हो सके शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, बोलो यार सबको कि इतना बेहतरीन तरीके से केमिस्ट्री पढ़ाया जा रहा है यहाँ पे, तो please share to everyone. And अगर फर्स्ट टाइम आए हो चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना दोस्तों, क्योंकि यार आप लोग की सपोर्ट की जरूरत है और वन मिलियन अब आपके हाथ में, तो फटाफट से जरूर से करवा देना, आप लोग के लिए एक बहुत बड़ा सरप्राइज आने वाला है, ठीक है। तो बेल आइकन को भी प्रेस कर सकते हो, नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी, ठीक है गाइस। तो जल्दी मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you and good bye.